So hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? तो मैं यहाँ पर लेके आ गई हूँ आप लोग के लिए एक बहुत ही अच्छी सी टेस्टी सी सब्जी जो कि है doobak badi की। इस वीडियो को देखने वाले जो महाराष्ट्र के होंगे वो बराबर समझ जाएंगे कि doobak badi होता क्या है और doobak badi ki sabji कैसी होती है। उनको इनका टेस्ट बहुत अच्छे से पता होगा। लेकिन जो हिंदी वाले होंगे, जो हिंदी साइडर हैं, उनको ये सब्जी के बारे में नहीं पता होगा। तो आप लोग इस सब्जी को बनाओ, खाओ और फिर वापस से आके यहाँ पर बताओ कि सब्जी तुम्हारी कितनी टेस्टी बनी थी। तो चलिए यहाँ पे हम लोग उसका doobak badi का जो बड़ी होता है उसकी बनाने की विधि देख लेते हैं। तो वहाँ पे हमको पहले बेसन लेना है। बेसन आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच बेसन लिया है। उसमें हल्दी, मिर्ची, गरम मसाला, थोड़ा सा जीरा, अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ी सी ना लाल सॉरी हरी मिर्ची ना इसमें ऐड करनी है, ठीक है। हरी मिर्ची ऐड करने के बाद इसमें थोड़ा सा सोडा डाला है मैंने। सोडा की जो क्वांटिटी है वो आपने बहुत ही संभल के, बहुत ही सावधानीपूर्वक यूज़ करनी है इसमें। अगर इसमें सोडा थोड़ा सा भी अगर आपका ज़्यादा हो जाएगा तो इसकी जो badiya है, जो doobak badi हम लोग जो डालेंगे करी में, तो वो ना अच्छी नहीं बनेगी, वो फैल जाएगी, प्रॉपर उसका शेप नहीं आएगा, ठीक है। तो आपने बहुत थोड़ा सा डालना है और उसको ना बहुत अच्छे से फेंट लेना है। फेंटने के बाद इसमें एक भी लम्स नहीं रहने चाहिए, ठीक है। आप लोग इसको जितना फेंटोगे उतनी ही जो इसकी badiya है वो ग्रेवी में जाने के बाद फूलेंगी, अच्छे से पकेंगी। तो चलिए यहाँ पे चलते हैं हम लोग उसकी ग्रेवी की तरफ। ग्रेवी कैसी बनानी है वो मैं यहाँ पे आप लोग को बता देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने तेल का यूज़ किया है। तेल आप जो आप खाते हो वो तेल आप यहाँ पे ले सकते हो। यहाँ पे मैंने तेल डाला है। तेल डालने के बाद इसमें जीरा, थोड़ी सी हरी मिर्ची और थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाला है। अगर आप लोग को कड़ी पत्ता ऐसा डालना पसंद नहीं है, कुछ लोगों को अच्छा नहीं लगता है, तो आप उसको अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ मिक्स करके भी आ, मतलब कि ग्राइंड करके भी आप उसमें डाल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया है। प्याज को आपने बारीक काट लेना है। अब हम प्याज को ब्राउन होने तक थोड़ा सा कम आंच में उसको भूंजेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें मसाले क्या-क्या डालने हैं तो चलिए मैं आप लोग को बता देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में लिया है नमक, मिर्ची पाउडर, हल्दी, धनिया, गरम मसाला, कस्तूरी मेथी और अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा जीरा पाउडर, ठीक है। इसको बहुत अच्छे से पानी डाल के इसको मिक्स कर लेना है। इसमें भी एक भी लम्स नहीं रहने चाहिए।
मिक्स करने के बाद इसको अच्छे से साइड में रख दीजिए। और जो हमारी जो डूबक बड़ी का जो पेस्ट था, जो हमने घोल बनाया था, वो भी हमारी साइड में रखी हुई है और इसको भी हमने साइड में रख देना है। बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने से क्या होगा, सब्जियों का जो स्वाद है, सारे मसाले आपस में मिल जाएंगे, थोड़ा बहुत चुगली हो जाएगी मसालों की, तो वो मसाले थोड़े से और ज़्यादा अच्छे लगेंगे सब्जी में डालने के बाद, जो कि टेस्ट आएगा बहुत अच्छा आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे जो प्याज है वो ब्राउन हो गए थे, तो मैंने इसमें टमाटर ऐड कर दिया है। टमाटर आप थोड़ा सा ध्यान रखना कि थोड़े से ना ज़्यादा जो पके वाले टमाटर होते हैं ना, आप वही लेना। उससे क्या है, सब्जी का कलर भी आता है अच्छा, और सब्जी ना जल्दी से टमाटर सब्जी में जो टमाटर है वो बहुत अच्छे से गल जाते हैं। तो जो हमने सारा मसालों का जो पेस्ट बना के रखा था, अलग से जो कटोरी में रखा था, वो हमने इसमें मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद बहुत अच्छे से इनको पका लेना है, ताकि हमारे जो टमाटर है, जो हमारी मसाले जो हमने यूज़ किए हैं, वो मसाला कच्चे ना रह जाए, सारे मसाले बहुत अच्छे से पक जाने चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ पे ढक ढक के मैं पकाती हूँ, कोई भी मसाला हो मैं इसमें हमेशा मैं ढक के ही पकाती हूँ। आप लोग मेरी अगर पहले की वीडियोस देख चुके होंगे तो आपको ये पता होगा कि मैं ढक ढक के ही पकाती हूँ। थोड़ी सी गैस की बचत हो जाती है, क्योंकि ढकने से, स्टीम से कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा जल्दी पक जाती है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मसाला अच्छे से पक गया है। मैंने इनको वापस से और एक बार ढक दिया है। और ऐसा करने से पता है आप लोग को, ढक ढक के पकाने से ना थोड़ी सी ना गैस की बचत भी हो जाती है यार। अगर गैस की बचत हो जाती है तो इसमें हमारा ही फ़ायदा है, जो हाउस वुमेन होती है उन्हीं का फ़ायदा है, ठीक है। तो यहाँ पे ना आ, मेरे मसाले ना थोड़े से कैसे जल रहे थे, वो मतलब जल नहीं रहे थे यार, मतलब थोड़े से चिपक रहे थे, चिपक रहे थे। तो उसमें ना आपको ना थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है। पानी ऐड करने के साथ थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करो, उसको अच्छे से पका लो। मसाले हमारे यहाँ पे अच्छे से पक गए हैं। तो मैंने इसमें यूज़ किया है गरम पानी का। गरम पानी आपने अच्छा उबला हुआ गरम पानी का आपने यूज़ करना है। उससे सब्जी में जो है वो उबाल बहुत जल्दी आएगा, आपकी सब्जी बहुत जल्दी बनेगी, ठीक है, बहुत जल्दी बॉईल आएगा। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमारे सब्जी का जो है वो बॉईल आ रहा है, तो हमने इनको ढक दिया है। ढकने से क्या होगा, इसका जो टेस्ट है, इसका जो स्वाद है वो बरकरार रहेगा और सब्जी बहुत जल्दी बहुत अच्छे से उबल जाएगी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सब्जी का जो कलर है कितना अच्छा आया है। यहाँ पे ग्रेवी आपको थोड़ी पतली लग रही होगी, क्योंकि अभी ग्रेवी पतली ही है, क्योंकि अभी हम इसमें बोंडे ऐड करेंगे इसके डुबक बढ़िया, तो उससे क्या होगा, जो ग्रेवी है वो हमारी थोड़ी सी मोटी हो जाएगी, ठीक है। तो अब आती है बारी इसमें बढ़िया डालने की, बेसन की बढ़िया, ठीक है। तो इसमें जैसे मैं डाल रही हूँ, बहुत ही आप लोग ने सावधानी पूर्वक डालना है और गैस का जो फ्लेम है आप लोगों ने यहाँ पे कम नहीं करना है, उसको तेज ही रखना है, ठीक है। एकदम हाई फ्लेम कर देना है और अपने हाथ में थोड़ा थोड़ा पानी लगा के, कटोरी में आप साइड में पानी रख लीजिए, थोड़ा थोड़ा हाथ में पानी लगा के एक एक बढ़िया बहुत सावधानी से इसमें डाल देनी है और बचा खुचा वो भी हमको पूरा धो धा के इसमें डाल देना है, ठीक है। क्या होगा उससे, आखिर जिस बर्तन में हमने इसको फेंटा था उस उसमें भी तो बेसन लगा ही हुआ था, तो वो बेसन इसमें हम लोग पूरा घोल के डाल देंगे तो उसका भी थोड़ी सी ग्रेवी जो है वो गाढ़ी हो जाएगी। इसको हमने डालने के बाद तुरंत नहीं चलाना है, आप लोग ना घड़ी के टाइम से पूरे पाँच मिनट ना रुक जाना, आपने इसको बहुत जल्दी नहीं चलाना है। बहुत जल्दी चलाओगे तो क्या होगा, डुबक जो बढ़िया है, डुबक बढ़िया, वो अच्छे से आपके लोग की ना वो पकेगी नहीं, वो अपना आकार नहीं लेगी। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पाँच मिनट बाद चलाया था मैंने और गैस का फ्लेम तेज ही रखना है। बढ़िया यहाँ पे बहुत अच्छे से पक गई है, मैंने आपको दिखाया है पक गई है। मुझे यहाँ पे ग्रेवी थोड़ी सी कम लग रही थी क्योंकि ये सब्जी मैं हम लोग एक घंटा बाद खाएंगे, तो इसलिए मैंने थोड़ी सी ग्रेवी यहाँ पे ज़्यादा रखी है। अगर आप लोग बहुत जल्दी खा रहे हो, तुरंत बनाना है, तुरंत खाना है, तो आप लोग ग्रेवी यहाँ पे थोड़ी सी कम ही रखें, क्योंकि जो भी बेसन का, जो भी हम besan ki sabji बनाते हैं, ग्रेवी वाली बनाती है, थोड़ा सा ना जो उसका ग्रेवी होता है ना, जो रसा होता है वो ना थोड़ा सा सूखता है, रखे रखे सब्जियों को वो ऑब्जर्व कर लेती है, ठीक है, सब्जियां रसे को ऑब्जर्व कर लेती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फोक स्पून के सहायता से, चाकू की सहायता से, आप जैसे कंफर्टेबल है वैसे आप इसको चेक कर सकते हैं कि बढ़िया जो है हमारी जो डुबक बड़ी है वो अंदर से पकी है कि नहीं, ठीक है। तो ये प्रॉपर हमारी बढ़िया पक गई हैं। अब यहाँ पे हमने दो झाड़ फूल लेके आ जाती है यहाँ पे सर्विंग करने की बारी, सर्व करने की बारी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं जो है सब्जी जो बहुत अच्छे से पक गई है, ग्रेवी भी अच्छी है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं है, अच्छी है। आप इसको सब्जी के साथ, चावल के साथ कैसे भी इंजॉय करो, अच्छा ही लगेगा। लेकिन पता है आप ना श्योर करना, ये सब्जी ना आप थोड़ी सी ना ठंडी होने के बाद खाना, उसका जो स्वाद है ना बहुत ही अच्छा आता है यार, कभी ना खा के देखो आप लोग। और आपको एक बार और मैं बता दूं, पीछे जो थोड़ा सा बैंड बाजे का जो साउंड हो रहा है, साउंड अभी आ रहा था, तो वो यहाँ पे गणेश जी बैठे हैं मेरी सोसाइटी में, तो इसीलिए थोड़ा सा वो इग्नोर करना, आखिर गणेश जी का दिन है, थोड़ा शोर शराबा चलता है।